Again welcome to my channel Swapan Kumar. Friends, आज हम कुछ नया लेकर आया हूँ और वो आपके सामने है, how to use chat GPT for beginners. ये टॉपिक लाने का जो मेरा था प्लान ये था कि एक्चुअल में ये वर्क कैसे करता है, इसकी सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, या मैं कहूँ ना कि डिजिटल का कोई भी प्लेटफॉर्म हो वहाँ ये वर्क कैसे करता है, राइट, ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। फ्रेंड्स, मुझे नहीं पता कि फ्यूचर क्या होगा, कैसा होगा, कोई नहीं जानता, लेकिन मैंने एक चीज़ लाइफ में सीखी है कि जो न्यू टेक्नोलॉजी आए उसे आप डेफिनेटली उससे पकड़ने की कोशिश करो, यानी कि ग्रैब करो। ग्रैब करने से क्या होगा कि आप जो उस समय की टेक्नोलॉजी है उसमें बहुत आगे निकल जाओगे, ये मेरा मानना है। Forget everything in the digital field कि हम बनाते थे, ऐसे होता था, ये करते थे, वो होता है। अब आ गई है कि आप इस टेक्नोलॉजी को इन्हांस्ड करना है, अपने नॉलेज को इस, इस टेक्नोलॉजी से आप कितना इसे ग्रैब कर पाते हो, कितना सीख पाते हो, क्या सीख पाते हो और क्यों सीख रहे हो। फ्रेंड्स, ये तो जानने के बाद ही पता चलेगा जो मैं आज सब्जेक्ट लेकर आया हूँ। तो मैं चाहूँगा फ्रेंड्स कि जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, लाइक करें, कमेंट्स करें। So let's start chat GPT for the beginners. Okay, तो मैं स्टार्ट करता हूँ friends, step by step guide for you. The second thing one कि एक्चुअल में ChatGPT है क्या। फ्रेंड्स, कि मैंने यहाँ पे सब कुछ बनाया है, एक टॉपिक पूरी डिटेल्स मैं विद प्रैक्टिकल भी आपको बताऊंगा। आप बने रहो मेरे चैनल पे और देखते रहो कि मैं किस पॉइंट को यहाँ पे कंसीडर करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि अगर मैंने कोई स्टेप लाया हूँ तो डेफिनेटली मेरा भी एक फ़र्ज बनता है कि मैं उन चीज़ों के बारे में डिटेल्स में बताऊँ। तो ये chat gpt general artificial intelligence chatbot developed by OpenAI and released in November 2022 publicly. Friend, ऐसे समझो, अब तक आप क्या करते थे, अब तक आप ये करते थे कि गूगल में जाकर सर्च करते थे, कुछ भी अगर आपको सर्च करना है, कोई भी सब्जेक्ट, कोई भी स्टोरी, कोई भी वेबसाइट, तो आप गूगल पे करते थे। अब अब एक ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को, मतलब कि आप ChatGPT को ऐसे समझो कि ये गूगल से कहीं ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी है। क्यों है? गूगल कभी आर्टिकल लिख नहीं सकता, ये लिख सकता है। वो ब्लॉग नहीं कर सकता, वो ये ब्लॉग कर सकता है। वो आपका सेल्स का ऐड बना के नहीं देता, ये बना सकता है। ये आपका ईमेल मार्केटिंग का टेम्पलेट्स क्रिएट नहीं कर सकता, ये कर सकता है। सेल्स कॉपी नहीं बना सकता, ये बना सकता है। तो lots of the things in the digitally you can do in the chat GPT. और मैं ये कहूँगा कि ChatGPT से आपका टाइम डेफिनेटली सेविंग्स है, मैं ये नहीं कहता नहीं है। आप जो चीज़ें माइंड में सोच रहे होते हो और जिसमें टाइम लगाते हो पंद्रह मिनट बीस मिनट, वो यहाँ पे आपको दो मिनट्स में हो रहा है। तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि इन चीज़ों को जानना ज़रूरी है, सीखने की ज़रूरत है और इसको थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करके इसे समझने की ज़रूरत है। अगर आप ChatGPT को ChatGPT को समझ जाते हो तो फिर फ्यूचर में किसी भी तरीके का कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, चाहे वो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन हो, चाहे वो गूगल एड कैंपेनिंग हो, चाहे फेसबुक हो, चाहे ट्विटर हो, और भी अनदर जितने भी चैनल्स हैं डिजिटल में, कहीं भी आप यूज कर सकते हो। बट थोड़ा सा अपने माइंड को कॉन्सेंट्रेट करना है। कॉन्सेंट्रेशन इन द सेंस कि मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो भी चीज़ें आप यहाँ से कॉपी करोगे उसमें अपने अकॉर्डिंग चेंज करना है, ताकि वो बिल्कुल ए आई जनरेटेड कॉपीड ना हो। इसका ध्यान रखना सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है ये, राइट। अब नेक्स्ट पे चलते हैं। Why need ChatGPT? You can take advantage, advantage ले सकते हो फ्रेंड्स। मैं कहूँ कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के बारे में आपको एक आर्टिकल लिखना है, आप इसे कुछ भी क्वेश्चंस करोगे वो मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा, आपको एडवांटेज दिख जाएंगे। You can ask any questions what you have in mind. जो भी क्वेश्चंस आपके माइंड में है, चाहे वो डेवलपमेंट से रिलेटेड हो, कोडिंग से हो, डिजाइन से रिलेटेड, या आपका डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड हो, या अनदर नीच भी। मैं ये नहीं कहता कि सिर्फ डिजिटल, अनदर नीच। आप अगर एग्रीकल्चर में हो तो ये बताएगा, अगर आप एयरफोर्स में हो तो ये भी बताएगा। तो एवरी नीच आप यहाँ पे जो भी है वो आप पूछ सकते हो, राइट। अब इसके प्रॉस एंड कॉन्स क्या है, मतलब कि एडवांटेज और डिसएडवांटेज। मैं ज़्यादा नहीं जाऊंगा, बट मैं जानता हूँ, आप बता दूं, हाई एक्यूरेसी है फ्रेंड्स। इसमें ability generate human like text with high accuracy. मतलब ये ह्यूमन, मतलब जो आप लिखते हो, जो कंटेंट राइटर करता है या आप लिखते हो, बिल्कुल उसी तरीके का ये रिस्पॉन्स करता है, ऐसे समझ लो। Customization, customizable, ChatGPT can be fine tune to suit specific business needs और एप्लीकेशन। तो ये कस्टमाइजेबल भी है, इसको अकॉर्डिंग अपने से मोल्ड करके आप इसे कोई भी चीज़ें पूछोगे तो ये रिस्पॉन्स करेगा। टाइम सेविंग डेफिनेटली, जो हम सोचने में डेस्कटॉप पे या हम सिस्टम पे बैठ कर सोच रहे होते कि ये कीवर्ड रिसर्च में कौन कौन से कीवर्ड्स को लेके चलें, या मैं ऑप्टिमाइजेशन की बात करूँ, क्या ऑप्टिमाइजेशन ट्रिक्स लगाऊं, ये डेफिनेटली आपका वो काम मिनटों में कर देता है। Versatile, can be used in variety of या NLP, natural language processing, NLP, such as machine translation and speech recognition. आप समझ गए, मतलब कि ये एक आप समझो कि एक इंसान की तरह ही एक रोबोट है और जो इसके अंदर इतने डेटा फीड की गई है, जो आपके एप्लीकेशन जो भी आप पूछते हो उसका वो रिस्पॉन्स करता है। अगर उसके डिक्शनरी में नहीं होंगे, बिल्कुल लेटेस्ट पूछोगे तो वो चीज़ों का वो रिस्पॉन्स आई थिंक कि करेगा या नहीं करेगा तो डेफिनेटली नहीं कर पाएगा, क्योंकि डेटा जो फीड होती है उसी अकॉर्डिंग वो रिस्पॉन्स करता है। Research tool, ChatGPT can be valuable tool for the researchers and academics in the field of AI and NLP, यानी artificial intelligence and natural language processes. Research tools में आप कुछ भी एनीथिंग इन वैल्यूएबल टूल्स है, ये एक ऐसा है जहाँ पे आप एनीथिंग कुछ भी आप यहाँ पे रिसर्च कर सकते हो, राइट। अब मैं आता हूँ फ्रेंड्स इसके कॉन्स में, जस्ट ए मिनट। या कॉस्ट थोड़ा ये क्या कॉस्टली पड़ जाती है, specially for small businesses industry और जो इंडिविजुअल यानी कि जो इंडिपेंडेंट हैं उनके लिए थोड़ा सा कॉस्टली कुछ भी नहीं है। डॉलर ट्वेंटी यानी कि मैं मान के चलूँ कि around the seventeen hundred to eighteen hundred इसकी कॉस्ट मंथली पड़ती है। मैं मानता हूँ कि थोड़ा सा स्मॉल बिजनेसेस और जो पर्सन इंडिविजुअली वर्क कर रहे हैं उसे प्रॉब्लम आती है, लेकिन ये फ्री में भी अवेलेबल है, यू कैन यूज फ्रीली, कोई भी इशू नहीं आते हैं, राइट। आपको मैंने क्या बताया, जो भी आप वहाँ से कंटेंट कॉपी करोगे डायरेक्ट पेस्ट न करके अकॉर्डिंगली अपने अनुसार चेंज करके तब उसे कहीं भी पोस्ट करना है। ये ध्यान रखोगे तो ईजिली आप फ्री में यूज कर सकते हो। Training data accuracy highly dependent on the quality and quantity of training data it receives, right. Based output, ChatGPT outputs can be best based based on the training data it receives, which can lead to inaccurate or unfair responses. देखो कभी-कभी क्या होता है कि इसे कुछ समझ में नहीं आता, कुछ अगर आप ऐसे कुछ मैं कहूँ कि कुछ इराशनल यानी कि अनपट, मतलब क्या उसको बोलते हैं हिंदी में, अ, मतलब कुछ ऐसे क्वेश्चंस पूछोगे तो इसके लिए भी चैट ओपन ए आई ने इस तरीके से किया है कि वो कुछ गलत रिस्पॉन्स ना करे। मैक्सिमम चीज़ों में लोग खेल करते हैं, पूछ देते हैं कुछ ऐसा क्वेश्चन जिससे कि वो रिस्पॉन्स नहीं कर पाता है। तो थोड़ा सा इसको ध्यान में रख के, जिसकी ज़रूरत है वो चीज़ों को ध्यान में रख के आप करोगे तो ये बेटर रिजल्ट्स आपको देगा। Limited context, ChatGPT responses can sometimes lack context, आपने इसने देखा ना, और understanding of the broader conversations leading to irrelevant and nonsensical responses. क्या मैंने बताया कि ये कभी-कभी आप इससे कुछ ऐसे गलत क्वेश्चंस करोगे तो ये थोड़ा सा वहाँ पे थोड़ा सा वो रॉन्ग रिस्पॉन्स भी कर देता है।
बट मैं कहता हूँ कि इन्फॉर्मेशंस लेना है तो डेफिनेटली आप इन्फॉर्मेशंस लो, गलत क्यों पूछना। गलत तो आप इंसान से पूछो तो वो गलत ही रिस्पॉन्स करेगा, राइट। जब हम एक ह्यूमन होके गलत कर सकते हैं तो ये भी तो गलती कर सकता है ना। तो ये डेटा मतलब आप गलत तरीके से इसे पूछना नहीं है, इसका आपको ध्यान रखना है। What question you can ask from ChatGPT, आप किस तरीके का क्वेश्चन आप पूछ सकते हो। तो मैंने देखो जनरल नॉलेज क्वेश्चन आप पूछ सकते हो, पर्सनलाइज्ड क्वेश्चन आप पूछ सकते हो, बिजनेस से रिलेटेड क्वेश्चन आप पूछ सकते हो, टेक्निकल क्वेश्चंस पूछ सकते हो, पर्सनल आप कुछ भी क्वेश्चंस आप पूछ सकते हो। तो कहने का मतलब है कि आप इस तरीके का क्वेश्चंस पूछो जो उस रिस्पॉन्स करे। गलत क्यों पूछना, मैं तो कहता गलत पूछो ही नहीं। गलत की क्या जरूरत है, आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप गलत क्वेश्चंस पूछ रहे हो, तो उसको ध्यान में रखना है और उससे सही तरीके से इन्फॉर्मेशन लेना है। तो ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव डेटा देता है, बहुत ही इन्फॉर्मेटिव डेटा ये प्रोवाइड करता है, right. So let's to practical friends. अब मैं चलता हूँ एक नए टॉपिक्स पे कि how we can start practically on the ChatGPT, right. तो फिर मैं चलता हूँ अपने स्क्रीन पे और मैं यहाँ पे अपना ओपन कर रखा है ChatGPT. फिर मेरे पास ये पेड वर्जन मैंने लिया हुआ है और मैं देखना चाहता हूँ कि फ्री और पेड में क्या कुछ डिफरेंसेज हैं या नहीं है। कुछ डिफरेंसेज हैं, उतना बड़ा भी डिफरेंसेज नहीं है कि मतलब कि मैं कहूँ कि एकदम बिल्कुल वो अनरिलेटेड अनइथिकल वो चीज़ें प्रोवाइड करता नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने फ्री में भी बहुत दो तीन महीने यूज किए हैं, मुझे कोई किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे अब मैं इससे पूछता हूँ फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आंसर है। जैसे आप गूगल में लिखते हो कि what is search engine optimization, what is real estate industry, तो ये रिस्पॉन्स करता है ना, वो साइट दिखाता है, बट ये पूरा इन्फॉर्मेशन दिखाएगा। कैसे? मैं पूछता हूँ व्हाट इज डिजिटल मार्केटिंग, बस सिंपल सा क्वेश्चन, जस्ट ए मिनट, मैंने पूछा तो ये रिस्पॉन्स करेगा, ये सारा इन्फॉर्मेशन बता दिया मुझे कि क्या डिजिटल मार्केटिंग होते हैं, राइट। मैं फ्रेंड्स एक इंडस्ट्री को कैच करता हूँ, कौन सा इंडस्ट्री ले लूँ, travel industry, real estate, digital, कुछ भी ले लेता हूँ। ओके, तो मैं जैसे मैं पूछता हूँ कि एक ट्रैवल की साइट है और आप समझो इस तरीके से मैं लिखता हूँ यहाँ पे I have a travel website. अब देखो मैं कैसे पूछ रहा हूँ, जैसे सपोज करो कि आप नॉन टेक्निकल हो, आपने एक ट्रैवल की वेबसाइट बना तो ली, बट आप उसे कैसे प्रमोट करोगे खुद से। तो देखो मैं I have a travel website, कैसे आप ऑन पेज करोगे, तो मैं पूछता हूँ इसे I have a travel website, I want to optimize my website with sorry with meta title and meta description. Okay, ये मैंने पूछा। ओके, अब मैं इससे पूछना चाहता हूँ कि चलो पहले तो इसका रिस्पॉन्स देखते क्या देता है। माई वेबसाइट इज क्या travel and tours dot co dot in, देखते हैं क्या कहता है ये। तो फ्रेंड्स आपके सामने इसने मुझे मेटा डिस्क्रिप्शन और मेटा टाइटल और उसकी जो प्राइमरी कीवर्ड्स है वो चीज़ों की उसने मुझे ये क्या कह रहा है, great opportunity your optimizing your website, meta meta as improve your website. अच्छा, इसने मुझे keep it concise, use your brand name, okay be descriptive. देखो फिर इसने मुझे बताया कि किस तरीके का आप मेटा टाइटल यूज कर सकते हो। ओके, अब देखो इसके आगे उसने बताया कि मेटा डिस्क्रिप्शन में किस तरीके से आप कर सकते हो, डिस्क्रिप्टिव होने चाहिए, प्राइमरी कीवर्ड्स को यूज करने हैं, कीप इट कॉन्साइज। ओके, अब example, plan your dream vacation with travel and tour, इसने मुझे वो बना के दिखाया। Find great deals on flights, hotels and vacation package, book your next adventure today. इसने मुझे डिस्क्रिप्शंस बना के दे दिए। और ये मुझे ये देखो इसने मुझे यहाँ पे वो भी बना दी जो मैंने अपने डोमेन लेके पूछा था, travel and tours dot co dot in, travels and tour यानी ब्रांड को पहले रखा है, plan your dream vacation travel and tours dot co dot in. अब देख लो यहाँ पे उसने मेरा टाइटल भी बना दी और इसने मुझे मेटा डिस्क्रिप्शन भी बना दी। अब मैं इससे पूछता हूँ कि आई वांट टू, अच्छा ऐसे नहीं, can you let me know the major keywords for my home page. Let's see, my just major keywords हो गए, देखते हैं क्या रिस्पॉन्स करता है। सो फ्रेंड्स इसने मुझे वो कीवर्ड्स दिखा दिए जो ऑलरेडी जो बहुत ही पॉपुलर है। ओके, ट्रैवल, टूर्स, वैकेशंस। अब मुझे यहाँ से डिसाइड करना कि मैं अपने साइट में क्या डाल रहा हूँ। जैसे मैं कहूँ कि टूर, अब मेरा टारगेट मार्केट है इंडिया, सॉरी दिल्ली, तो मैं लिखूँगा can you generate a business related keywords for for me, the keywords the keyword are sorry the keyword are T O R tour to Delhi. Let's see. तो फ्रेंड इसने मुझे वो चीज़ें दिखा दी यहाँ पे किस तरीके का मैं दिल्ली के अंदर यूज़ कर सकता हूँ कीवर्ड्स। तो इसने मुझे वो कीवर्ड्स दे दिए। तो अब मैं जब मेरे कह रहे अच्छा okay one more thing, can you tell me search volume, यानी कि कितने मंथली सर्चेज हो रहे हैं, tell me the search volume of each keyword. आप देखते जाना फ्रेंड्स किस तरीके से मुझे बताएगा।
Okay, I don't have the direct access to real time search volumes data. Okay, ये कह रहा है कि इसके लिए मेरे पास कोई ऐसा इंफॉर्मेटिव डेटा नहीं है, ठीक है। लेकिन, लेकिन मैं इसको पूछता हूँ, can you tell me search volume for this keyword. मैं आप सिंगल कीवर्ड दे के दे रहा हूँ, Delhi sightseeing tour. I don't have the direct access. अच्छा, इसके बाद एक्सेस ही नहीं है जिससे ये मुझे वो डेटा प्रोवाइड नहीं कर सकता, ठीक है। लेकिन मेरे पास वो डेटा आ गए जो इम्पोर्टेंट कीवर्ड्स हैं, जो लोग दिल्ली के अंदर टूर रिलेटेड सर्विसेज को सर्च करते हैं, वो डेटा आ गई, राइट। ओके, सो मैं लिखता हूँ sounds good, can you create a compelling and E N G A G engaging content for me for above keywords. So मैंने इनसे पूछा कि क्या आप जो कीवर्ड्स आपने मुझे प्रोवाइड किया है मैं अपने साइट के अंदर ऐड करना चाहता हूँ, तो इसने मुझे वो कंटेंट विद द कीवर्ड्स लगाकर उसने भेज दिए। बाकी जो, जो कंपनी नेम है वहाँ पर अपना जो भी साइट है या कंपनी का नाम है वो यहाँ आपको ऐड करना पड़ेगा। तो इसने मुझे ये चीज़ें भी बता दी, मेरा मेटा टाइटल और मेरा डिस्क्रिप्शन भी बता दिए कि कैसे आप कर सकते हो, ठीक है। अब अगर आप मान लो कि आपने कंटेंट लगा लिया, सब कुछ कर लिया, ओके, कैन यू, अब मैं पूछता हूँ कि एल एस आई यानी लैटिन सिमेंटिक इंडेक्सिंग, इसके अलावा भी कुछ और सर्चेज होते हैं। सो मैं पूछता हूँ, so can you tell me L S I keywords for tour to Delhi. So देखते हैं, तो इसने मुझे फ्रेंड्स वो चीज़ें भी बता दिया कि एल एस आई मतलब कि उसके अकॉर्डिंग इधर उधर। अब अगर आप टूर पे जा रहे हो तो भूख लगेगी ही, अगर आप वहाँ पे जा रहे हो तो कुछ ना कुछ आपको मार्केट देखना है, कुछ मतलब फोर्ट्स है, प्लेसेज है, म्यूजियम है। तो ये कहता है कि इसका मतलब ये हुआ कि आप इन एल एस आई टर्म्स को भी उस कंटेंट के अंदर इंटीग्रेट कर सकते हो। अब देखो मैं बहुत ही यहाँ पे वो चीज़ें बता रहा हूँ जो फ्रेंड्स आप रियल में यूज करके किसी की भी ना हेल्प लेकर आप अपना ChatGPT से कंटेंट रेडी करके प्रमोट कर सकते हो। ये सब आइडिया देता है, everything you can do here. तो इसने मुझे एल एस आई कीवर्ड भी बता दिए। अगर मैं चाहूँ तो कि मैं चाहता हूँ can you merge L S I keywords for above content. So मैं देखता हूँ ये फ्रेंड्स क्या करेगा कि जो मैंने अब एल एस आई कीवर्ड्स निकाले तो उसने उसके अकॉर्डिंग इसको भी थोड़ा सा मर्ज करके ताकि मेरा कंटेंट थोड़ा सा एक ह्यूमन रिलेटेड बन जाए। ठीक है, मैं ये नहीं कहता कि इस कंटेंट को डायरेक्ट आप चिपका लो वहाँ पे, इसे कॉपी करके वर्ड में लिखो और वर्ड में आकर इसे कुछ अपने अकॉर्डिंगली चेंज कर दोगे तो आपको बेटर रिजल्ट्स मिलेगा। ठीक है, ओके। अब इसने इसके अकॉर्डिंग अब बहुत सारे पेजेस, जितना भी पेजेस है, जितना भी मेटा टाइटल मेटा डिस्क्रिप्शन है उसके लिए आप सब कुछ जनरेट कर सकते हो। आपको ध्यान रखना है क्या कीवर्ड्स यूज करना है, प्राइमरी कीवर्ड्स, वो कीवर्ड्स की लिस्ट बताएगा, क्या कंटेंट में यूज करना है, क्या L S I keyword use करना है, तो वो सारे डेटा मैंने आपको यहाँ पे बताया है। अब बात आती है कि हाउ टू प्रमोट। अब देखिए मैं क्या लिखता हूँ, how to promote my keyword tour to Delhi. अब देखते हैं ये क्या लिखता है। मैं बिल्कुल अनप्रोफेशनल, मतलब कि मैं जानता ही नहीं कि मुझे क्या करना है, तो ये मुझे बता रहा है कि अब मैं उस कीवर्ड को कैसे प्रमोट कर सकता हूँ। तो इसने मुझे चार पांच आइडियाज़ दिए, सर्च इंजन कर सकते हो, कंटेंट मार्केटिंग कर सकते हो, social media, email marketing, paid advertising. So इसने मुझे एक आइडिया दे दिया कि मैं अगर इस टेक्नोलॉजी पे वर्क करता हूँ तो मुझे बेटर रिजल्ट्स मिलता है। ओके, नाउ एसईओ। अब मैं इसे पूछता हूँ how to do SEO for tour to in tour to Delhi. तो ये मुझे कुछ ना कुछ टेक्निक्स बता रहा है फ्रेंड्स, चाहे वो ऑन पेज हो, चाहे वो लिंक बिल्डिंग से रिलेटेड हो, कैसे लिंक बनाना है, वो चीज़ें ये इसने मुझे बता दिया। तो ये कहता है कि पहले आप कीवर्ड रिसर्च कर लो, कंटेंट ऑप्टिमाइज कर लो, वेबसाइट की स्ट्रक्चर रेडी कर लो, उसके बाद लिंक बिल्डिंग करो, लोकल एसईओ करो, एनालिटिक्स मॉनिटरिंग करो कि क्या रिजल्ट्स आपको मिल रहे हैं। तो फ्रेंड्स ये इतना पे ही चीज़ें ख़त्म नहीं होती है। अगर मैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन के लिए जाऊँ तो इसको मैं बोल सकता हूँ can you write a ten good titles, ten मैं लिखता हूँ engaging titles for tour to Delhi. अब मुझे कुछ आर्टिकल ब्लॉग लिखने हैं, तो ये मुझे मैं इससे कहा कि दस आर्टिकल ऐसे आर्टिकल्स के टॉपिक्स दो जिसमें मैं लिख सकता हूँ। तो इसने मुझे ये चीज़ें भी बता दी। Discover the rich culture and history of Delhi on a sightseeing tour. तो अब इसके पास मेरे पास ये डेटा भी आ गया फ्रेंड्स। अब मैं इसको <clears throat> कहता हूँ कि इस ये टाइटल्स के मुझे write one thousand words articles for me should be compelling, engaging and just a minute, इसको मैं सही कर लूँ, compelling, engaging and, हम्म, क्या कहते हैं, call to action and use call to action. Call to action करने का मतलब कि click here for the more information, that is the call to action. तो फ्रेंड्स आप देखो ये मेरे लिए एक ब्लॉग की पूरी डिटेल्स यहाँ पे रेडी कर दी। तो आप देख रहे हो जैसे जैसे मैं यहाँ पे पूछ रहा हूँ ये रिस्पॉन्स कर रहा है, लेकिन आप गलत करोगे तो डेफिनेटली गलत होगा, वो गलत काम नहीं करने हैं। आप इन्फॉर्मेशन लो, जब ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करने के लिए बना हुआ है तो आप देख लो कि मैंने मुश्किल से पाँच से सात मिनट के अंदर कितने सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पूछे और इसने किस तरीके का रिस्पॉन्स किया। फ्रेंड्स कहूँ तो पूछने के लिए तो बहुत चीज़ें हैं, अगर मैं कहूँ कि एक छोटा सा चीज़ें मैं लेता हूँ यहाँ पे कि आ, मुझे पीपीसी ऐड बनाने हैं, सो देखते हैं क्या करता है। Write a sorry write a sales copy for tour to Delhi, okay, I want to use in Google Ads, so let's see. फिर मैंने इससे पूछा सेल्स कॉपी के बारे में, तो इसने पूरी मुझे सेल्स कॉपी एक बना के दे दी कि मतलब मैं इस कॉन्विंसिंग जो इसने लिखा है मुझे वो मैं किसी को भेज सकूँ सेल्स कॉपी बना के। अब इसके अंदर इमेजेज, अपना packages, everything I can include, वो मेरा होगा। तो ये इसने एक डेटा वो रेडी करके मेरे को भेज दी। अब देखिए मैं इसे क्या पूछता हूँ, just a minute, Google ads text ad, Google ad text ad. मैं यहाँ पे जानना चाहता हूँ ये कितने कैरेक्टर्स यहाँ पे लेता है ये, right, I got it. So can you create a ad for tour to Delhi. अब मैं लिखता हूँ the मैंने इसको कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया। So let's see. So friends आपके सामने है, आप देख लो, इसने मतलब कि वो चीज़ें भी बना के मेरे को भेज दिया, headlines, headlines 2, headlines 3, लेकिन वहाँ पे मैंने मेंशन किया 30 characters, 30, 90 character, 190 characters, description 1 and sorry 90 character, description 1, description 2, 90 characters. <clears throat> So आप ये भी इंफॉर्मेशन यहाँ से ले सकते हो। और बहुत सारा काम जैसे लिंक्डइन, ट्विटर, फेसबुक, वो सारे चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हो। तो आप देख रहे हो किस तरीके का फ़ायदा मैं यहाँ पे ले रहा हूँ और ये फ़ायदा आप भी उठा सकते हो। आपको ज़रूरी है थोड़ा सा रिसर्च, थोड़ा सा सोच, आपकी थिंकिंग कैसी है, क्या सोचते हो, क्या इससे पूछते हो, तो डेफिनेटली ये आपको सही आंसर देगा, तो आपको बेटर रिजल्ट्स आपको मिल सकते हैं। फ्रेंड्स लगता है मेरी थोड़ी सी गले में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, एक्सट्रीमली सॉरी फॉर डैट कि मेरी आवाज़ थोड़ी सी थोड़ी चेंज होती है। <clears throat> So let's see and do this and definitely you will get a good results. So आपको लगा कि ये चाहे मतलब कि वीडियो जो मैंने आज बनाए हैं इंफॉर्मेटिव हैं, डेफिनेटली फ्रेंड्स सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ओके। और मैं फिर नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा, तब तक के लिए good day for all of you.